मम तब बहुती सीधी और प्यारी लड़की थी वही सुनिल एक सरल और आगे बढ़ने के सोच रखने वाला लड़का सुनिल बेटा सुनिल कहा है अरे ज़रा एक लस पानी तो दे दो हाँ मा अभी आया क्या मा पानी तेरे सर के पास ही तो रखा है क्या हो गया है तब यह खराब है क्या अरे नहीं नहीं वो उठने का मनी नहीं कर रहा था तो देखा ही नहीं बसे क्या कर रहा है यहां बैठना मेरे पास मा पढ़ रहा था वो कहना नौकरी में तो वक्त नहीं मिलता अब आफिस से घर आ करी तो वक्त मिलता है अच्छा अच्छा ठीक है पढ़ ले जा बेटा सुनिल पढ़ लिकर और आगे बढ़ना चाहता था लेकिन मा की तब्यद खराब देख कर सूचता है कि शादी ही कर ले कब तक मा का खायल वो अकेले रख पाएगा तो एक दिन मा ये ममता है मैंने इससे शादी कर लिया तुमारी तब्यद भी ठीक नहीं रहती तो मैंने सुचा शादी कर लेता हूँ गर संबालने वाली और तुम्हें संबालने वाली कोई आ जाएगी तो अच्छा रहेगा मा अचानक से सामने बहु देख कर हैरान रह जाती है बिटा ये क्या बात होती है ना बैन ना बाजा ना दहेज ना शगून ऐससे कैसे बहु हो आ गई मा तू तो जानती है मैं नौकरी के साथ पढ़ाई कर रहा हूँ तो कहां से इतना पैसा बचा पाता कि धूम धाम से शौदी करता वैसे भी मा लोग तो आकर खाकर निकल जाएंगे इसलिए बस वैसे ही मा जी मैं आपका ख्याल रखूंगी वैसे भी ये आगी की पढ़ाई कर रहे है अच्छा कुछ कर गए तो सब के दिन फिर से अच्छे आ जाएंगी सास को ममता की बात ठीक तो लगती है लेकिन मन में कहीं न तहीं लगता है कि कहीं महू बेटी को लेकर फर ना हो जाए और फिर तो वो रह जाएगी अखीली बेटा देख मेरा जो कुछ भी है वो सुनेली है और सुनेल का भी आप इस दुनिया में मैं ही हूँ और कोई नहीं क्या है सुनेल बलकुल मा लेकिन आज से ममता भी मेरे जीवन का एहम इसा है जैसे तू है सास को बड़ा बुरा लगता है कि उसकी सलतनत में कोई और हिस्सदार कैसे हो सकता है कैसे कोई और उसके तीस साल की बेटे के जिन्दगी में अच्छानक से आकर बराबर का हिस्सदार बन सकता है देख बहू मैं बले थोड़ा बिमार रहती हूँ लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि घर की चीजों में मेरा कंट्रोल खत्म हो गया मैं आज भी इस घर की रानी हूँ समझे बेटा सोचता है कि ये मा को अचानक से क्या हो गया कल तक जो मा कहती थी कि जिंदगी का कोई वरुसा नहीं वो अचानक से जंग के मैदान की जासी की रानी कैसे बन गए मा क्या हो गया सब ठीक है न अचानक क्या से बात कर रही हो ममता काज पहला दिन है स्वागत करो उसका आस पास के आंटियों को बुलाओ नई दुलन की मुझ दिखाय करवाओ खेर सास सास उने का फर्ज निबाती है और बाद में एक सहली के साथ बाहर निकल जाती है क्यों रही बताया नहीं कि बेचे का ब्याया कर रही हो वैसे तु सारा दिन हमी में गुसी रहती हो आरह मुझे भी तो अभी बता चला क्यों अचालक सर पर लेकर आगया कहता है बहु है मा तुम्हारी अब इसको भी इतना ही मैं प्यार करता हूँ जितना तुझे करता हूँ लो जी ये क्या बात हो गई क्यों इतना प्यार करता है अरे मा का प्यार तो ज्यादा होता है अब उसको तो कोई दीसरे पति मिल सकता है लेकिन तुम ही बताओ क्या मा की मामता किसे और की हो सकती है ना जी ना बेटे को समझाओ यी बात अरे क्या समझाओ मुझे तो खुद ही समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है जो बेटा है कल तक मा मा कर रहा था अचानक से बीवी बीवी का रागा लाप रहा है देखा उसकी बीवी ने सुन्दर और जवान है सुन्दरता के आगी तो एक से एक नहीं ठीक है तो तेरा बेटा किस खेट की मुली है सास को फिस समझ में आ जाता है कि बहुत की सुन्दरता के आगी मा का प्यार किसी काम का नहीं उधर बीबी ए जी अम्मा जी सहलियों को छोड़ने गई थी अभी तक आई नहीं हम देखाएं क्या अरे रहने तो ना आ जाएंगी कहां जाएंगी उनकी आदत है एक बार जाती है तो पूरी पंचायत खत्म करके ही आती है अच्छा ही है खाना वाना खा कर गई होगी छोड़ो ना भूमेगी तो खाना पचेगा नहीं तो ऐसे ही खाट पकड़ लेगी बहु पिशान्त हो जाती है उधर साथ सूचती है कि आज थोड़ा देर से ही घर जाती हो जब बेटा परिशान होकर ढूड़ेगा तब मसा आएगा बीवी को खुदी पता चल जाएगा कि मा के आगे उसके दाल नहीं गलेगी लेकिन वहीं दूसरी और घर पर एजी मा जी अभी भी भी नहीं आई हमको तो घपराट हो रही है कि कह करे जाकर पता करें किसी के गर अच्छा कहा जाओगी ये भी बता दो पहला दिन है तुम्हारा इस गर में और एक ही दिन में महलना चानोगी क्या अहां तो आप भी तो नहीं जा रहे हैं ना हमको फिकर हो रही है अरे यार ये रोज का है अम्मा का खाओ और सो जाओ बस फिर क्या था बीटा बहु खाना खाते हैं और कमरे में सोने चले जाते हैं उदर जब सास को कोई देखने नहीं आता तो वहार कर घर आ जाती है जहां वो देखती है कि सारे घर के लाइट्स बंद है सास को गुसा आता है बहु मामता बहु कहा हो लेकिन सारे दिन की ठकी बहु को ऐसी नींद आती है जैसे किसने भांग की गूली खिला दी हो वो तो नहीं उठती उठकर आ जाता है बीटा क्या बात है मता है चिला रही हो एरे सो जाओ ना सुबह की ठकी है बहु वो सो रही है लेकिन मन ही मन धीर सारा जहर बहु के लिए भरा होता है सुबह बहु चाय बना रही होती है कि सास धीरे से गैस तेज करतेती है जिससे चाय का बरतन चल जाता है और जैसे ही बहु चाय का बरतन उठाती है उसका हाथ चल जाता है मेरा हाथ चल गया वो जोर जोर से चिला कर इधर उधर भागती है कि सास थोड़ी देर में उसकी हाथ में पानी डाल देती है हाई रे वहु क्या कर रही हो पहले बार रहे सोई चुई हो क्या सास मां गलती से गर्श तीज रह ग meisten जल गया जिस से मेरा हथ जल गया हाई रे कितना गंदा अग शी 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 मुझह तह उल्टी आ रही है तरह गलावा मास देख कर तो ना मुझा भी साथ सखाना मत लगाना बहु भी खुद का हाथ देखती है तो उसे भी रोना आ जाता है कुछ दिनों के बाद सांस की सहली आती है बहु चाय बना कर लाती है उसकी जाने के बाद सहली कहती है बहु की सुन्दर्ता ऐसी है कि कोई भी दिवाला हो जाए वैसे तेरे बेटे का क्या हाल है अरे वैसा ही है बहु के पीछे लड़तो क्या करो कुछ समझ में नहीं आए मैंने तो बहु की चहरे पर दिवाली के पठाके की चक्री भाती उसका पूरा चहरा जिल गया अब देखो ना रही सुन्दर्ता और ना ही अब मेरा बेटा उसे पूछता है अरे अब तो वो उसे छोड़कर दूसरी भी देखने को बोल गया है मुझे बहु सारी बात सुन्रही होती है अटी एक बात बताईए क्या फरुसा है कि दूसरी सही आए और आपके अनुसार रहे देख्या अटी मेरी सासमा को गलत बात सिखाने की ज़रूरत नहीं है हमारा परिबार साथ में खुशी से रह रहा है देख बहो मेरी सहली के बेज़त ना कर वही अच्छा रहगा तेरे लिए समझे बहो नहीं मानती है वो बार बार उनकी सहली को घर से निकल जाने को कहती है तब इस सास की सहली पास के चुले से लकड़े लाकर बहो के चेहरे पर लगा दीती है बहो जोर सोर से रूने लगती है अरे ये क्या कर दिया मैंने कहा किया ये तो ने किया तो ही नहीं चाहती थी के बहु बेटे के साथ रहे बला मैं क्यों करूंगी मैं था चली निप्टाब बहु रो रही होती है दर्द से चिला रही होती है लेकिन सास उसे डॉक्टर की पास नहीं ले जाती तभी पती आता है क्यों हो क्या मम्ता ममता कुछ नहीं कहती बस दर्थ से करा रही होती है पती मा की तरफ दीखता है हो ना हो मा ये पक्का आपका काम है आप ही ममता से जला करती थी न देखना मा अब पुलिस आएगी केस बनेगा लेकिन पहले मैं ममता को अस्पताल लेकर जा रहा हूँ सबी अस्पताल जाते हैं जहां डाक्टर ममता की सास से कहते हैं आपने तो नहीं जलाया ना बहु को अब ममता की सास के तो पसीने चूट रहे होते हैं वो घबरा कर कहती है ना ना डाक्टर साफ कैसी बात करते हैं हम क्या जलाएंगे अपनी बहु को डॉक्टर माम्ता की पती से पूछते हैं देखिए क्योंकि ये सिसराल में जली है तो मामलग पुलिस का बनता है तो आप पहले पुलिस को बलाईए तब ही इलाज पुरा होगा सास डर जाती है कि आप तो बच्ची जिन्दगी जेल में ही रहना होगा सारी हसी खत्म हो जाएगी जब पुलिस के डंडे पड़ेंगे बहु को जलाना भले ही बहुत आसान हो लेकिन उसके बाद सारी जिन्दगी जेल की हवाकाना सास टर जाती है पुलिस आती है पास लेटी दर्द से करा रही ममता स्टीट्मेंट देती है आतो क्या हो तो क्या सजली आप ममता पास खड़ी सास को देखती है बेटी बदा कैसे चल गई तुम सास चुप सभी इंतजार करते हैं कि ममता क्या बूलेगी जी मैं खाना बना रही थी लकड़ी उड़कर मेरी उपर गिर गई और मैं चल गई सास बहु भी बात सुनकर रोने लगती है देखा मा कितनी समझदार है ममता ये चाहती तो हाँ पेटा ये चाहती तो मैं आज जेल में होती मुझे माफ कर दे क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को दबा कर हमारे नए वीडियो की सूचनाएं प्राप्त करें ताकि कोई भी हमारी वीडियो न छूट जाए